हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का चैप्टर Construction एक्सरसाइज 11.1 का Question no.1 देखेंगे। इससे पहले अगर आप लोग ने इस चैप्टर का Introduction नहीं देखा तो आप सबसे पहले उसको देखिए ताकि आपको ये वीडियो समझ में अच्छी तरीके से आ जाए। तो चलिए देखते हैं हम लोग को इस क्वेश्चन में क्या करना है। In each of the following gives the justifications of the construction also. Draw a, uh, draw a line segment of 7.6 centimeter and divided it in the ratio five ratio eight. Measure the two parts. देखिए हम लोग को एक लाइन, लाइन है हम लोग का कितना सेंटीमीटर का, सेवन, सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का लाइन है हम लोग का। आपका स्केल में होगा, देखिए आप स्केल में देखिएगा आपका ऐसे दिया होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग का यहाँ से लेके स्टार्ट, यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे सेवन है, फिर यहाँ पे वन टू थ्री फोर, यहाँ फोर होगा और ये सीधे बड़ा वाला फाइव, फिर ये सिक्स, ठीक है। यहाँ सिक्स, इतना लंबा लाइन हम लोग को ड्रॉ करना लाइन सेगमेंट। अब फिर क्या कर रहा है उनको, अ, क्या करना है, टू पार्ट में डिवाइड करना है। कौन सा रेशियो में इसको, अ, पा-, अ, डिवाइड करना है, अ, फाइव रेशियो एट में हम लोग को उसको क्या करना है, डिवाइड करना है। तो हम लोग इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले एक लाइन सेगमेंट हम लोग ने ले लिया ए बी। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, एक एक्यूट एंगल हम लोग को नीचे बनाना है। एक एक्यूट एंगल मैं ऐसे करके बना लेता हूँ, एक एक्यूट एंगल बना लेते हैं, एक हम लोग एक्यूट एंगल बना लेते हैं नीचे, एक एक्यूट एंगल हम लोग का ये बन गया है। अब चलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया लाइन ड्रॉ करने में, यहाँ पे मैं अच्छा से कर देता हूँ। अब थोड़ा लाइन ड्रॉ करने में दिक-, मिस्टेक हो गया, यहाँ पे मैं कर देता हूँ। यहाँ पे मैं आपके लिए एक लाइन ड्रॉ हम लोग का हो गया, यहाँ पे ये हम लोग का लाइन ड्रॉ हो गया, ये लाइन मैंने खींच दिया। अब देखिए हम लोग को क्या करना है, एक एक्यूट एंगल बनाना था जो कि हम लोग ने बना लिया। अब देखिए यहाँ पे कितना हम लोग का फाइव रेशियो एट है, कितना है फाइव रेशियो एट है ना। तो हम लोग इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव, अ, फाइव प्लस एट करेंगे कितना हो जाएगा हम लोग का, थर्टीन हो जाएगा। तो हम लोग को यहाँ पे कितना करना पड़ेगा, थर्टीन आर्क्स बनाने पड़ेंगे ना, थर्टी, थर्टीन आर्क्स, इस लाइन में थर्टी आर्क्स हम लोग को बनाने पड़ेंगे। तो हम लोग चलिए बना देते हैं थर्टीन आर्क्स। चलिए हम लोग को इतना आर्क लेना है कि हम लोग का यहाँ पे थर्टीन आर्क्स आ जाए। चलिए देखते हैं, वन, ये वन हो गया, फिर कितना, फिर वन हो गया, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ये हम लोग का हो जाएगा क्या ट्वेल्व, और ये हम लोग का यहाँ पे थर्टीन। इसको थोड़ा सा और हम लोग क्या करेंगे, बढ़ा देते हैं, थोड़ा सा नहीं हुआ, हम लोग इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं इसको।
चलो अब, अब हम लोग इसको देखेंगे हम लोग को क्या करना है ना। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इतना हम लोग ने कर लिया, नेमिंग भी हम लोग कर सकते हैं, नेमिंग कर देते हैं हम लोग। यहाँ पे ए है तो यहाँ पे देते ए वन, इसका नाम देते ए टू, इसका नाम देते A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine और A, A ten, A eleven, A twelve और ए थर्टीन। आप लोग यहाँ, हम लोग यहाँ क्या करेंगे, लिख, लिखते हुए भी चलते हैं ना, लिखते हुए भी चलते हैं। तब हम लोग सबसे पहले हम लोग ने क्या किया, एक लाइन ड्रॉ किया था ना, लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया था, कौन सा, ए बी। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं draw a line, draw, draw a line segment, line segment A B equal to कितना हो जाएगा हम लोग का, हम लोग का हो जाएगा 7.6 सेंटीमीटर। फर्स्ट था हम लोग का। अब सेकंड हम लोग ने क्या किया, सेकंड हम लोग ने क्या किया, सेकंड हम लोग का है ड्रॉ अ लाइन एक्यूट, सबसे पहले सॉरी लाइन नहीं, ड्रॉ एक्यूट एंगल ना, ड्रॉ अ एक्यूट एंगल। एक हम लोग ने एक्यूट एंगल क्या किया, ड्रॉ किया, एक्यूट एंगल ना, एक्यूट एंगल कौन सा एंगल हम लोग का क्या है, बी ए सी है, एंगल हम लोग का बी ए सी है। यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं हम लोग सी। आप चलिए हम लोग क्या करेंगे उसके बाद थर्ड में देखिए हम लोग ने क्या किया, थर्ड में हम लोग ने क्या किया, हम लोग ने थर्ड में क्या किया, मार्क किया ना ऐसा। यहाँ पे देखिए हम लोग ऐसे मार्क करते चले गए यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे मार्क कितना था हम लोग का 13 ना, कितना कितना five plus eight equal to thirteen. यहाँ पे लिख देंगे पॉइंट, पॉइंट लाइक क्या हो जाएगा हम लोग का A one, A two, A three, फिर ऐसे डॉट डॉट करते करते कहाँ तक आया था, कहाँ तक आएगा ए थ्री। ऑन किस पे, कौन से लाइन पर आएगा हम लोग का, ऑन हम लोग का ए सी पर ना, ए सी पर। फिर सच दैट, और इस प्रकार से है सच दैट, इस प्रकार से हम लोग का कि जो हम लोग का ए ए वन है वो इक्वल है किसके, ए टू ए थ्री के इक्वल है, फिर ए थ्री ए फोर के इक्वल है, ऐसे डॉट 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 करते यहाँ कहाँ तक इक्वल गया है, ए ट्वेल्व से ए थर्टीन तक। देखिए यहाँ पे जो हम लोग का है वो ए ए वन किसके बराबर है, ए ए वन किसके बराबर है, ए वन ए टू के बराबर है, और ए, ए टू ए थ्री किसके बराबर, ए टू ए थ्री किसके बराबर है, ए थ्री ए फोर के बराबर है। तो चलिए हम लोग अब आगे देखते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको ज्वाइन कर देते हैं। क्या करेंगे, इसको मिला देते हैं, किसको किसको, इस लाइन को और इस यहाँ से ना, इस पॉइंट को यहाँ से इस पॉइंट से हम लोग मिला देते हैं। तो चलिए हम लोग मिला देते हैं तो क्या होगा हम लोग का, चलिए देखते हैं। हम लोग यहाँ पे हम लोग मिल, मिला देंगे इस लाइन को। चलिए हम लोग का ये हो गया, मिला दिया हम लोग ने। चलिए अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ने इसको मिला दिया। अब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को एक यहाँ से क्या करना है, एक एंगल बनाना है, ठीक है। यहाँ पे एक एंगल बनाना है, आप अपने हिसाब से थोड़ा ले लीजिए और यहाँ से आप कर लीजिए। चलिए हम एंगल बना लेते हैं। चलिए मैंने यहाँ पे रखा और एंगल बना लेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए बना लिए हम लोग ने एक एंगल यहाँ पे, आर खींच दिया। अब इसी को हम लोग कहाँ रखेंगे, फाइव में, ए फाइव में रखेंगे क्योंकि हम लोग का फाइव था तो ए फाइव में रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे। अब हम लोग यहाँ क्या करेंगे, ऐसे ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे भी हम लोग ने ड्रॉ कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए इसका आर का लेंथ को हम लोग यहाँ से मेजर करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का मेजर करेंगे हम लोग। कितना है हम लोग का, थोड़ा सा और चाहिए, थोड़ा सा हम लोग और ले लेंगे, ये हम लोग का इतना है ना। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, इस यहाँ पे इस पॉइंट पे रखेंगे और काट देंगे, इस पॉइंट पे रखेंगे और कैंसिल कर देंगे, काट देंगे। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, ए फाइव से इसको मिला देंगे, इस पॉइंट को हम लोग क्या करेंगे, ए फाइव से मिला देंगे, ठीक है। ए फाइव से हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट को मिला देंगे। हम लोग ने क्या किया, इसको मिला दिया। तो हम लोग का ये लाइन क्या होगा, आपस में पैरेलल होगा ना, कौन कौन, ये और ये लाइन हम लोग का आपस में पैरेलल होगा। अब चलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, आप लोग थोड़ा अच्छा से बनेगा, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, मेरा थोड़ा पैरेलल नहीं आया, लेकिन आप कोशिश करिएगा आपका पैरेलल आ जाए। मैंने यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया होगा लाइन खींचने में, तो चलिए, लेकिन ये क्या होगा, पूरा पैरेलल आएगा। मेथड इसी से, इसी प्रकार से ना, कोई अलग मेथड नहीं है, मेथड सेम है। तो आप लोग कोशिश करिए आपका आ जाएगा पैरेलल। फिर से करके देखता हूँ एक बार आ जाएगा हम लोग अभी पैरेलल। रुकिए यहाँ पे नाप लेता हूँ पहले मैं। चलिए अब करके एक बार मैं फिर से यहाँ पे कर देता हूँ, इसके पैरेलल नहीं दिख रहा है थोड़ा। यहाँ से फिर से एक बार मैं मेज़र कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं फिर से एक बार मेजर कर लेता हूँ। अब यहाँ पे फिर से मैं एक बार काट देता हूँ, ये हम लोग का हो गया। अब चलिए इसको मिला देते हैं। सॉरी, हम लोग का ए फाइव से मिलाना था ना, इसीलिए हम लोग का गलत आ रहा है, क्योंकि हम लोग ने ए फोर से किया था, हम लोग यहाँ से मिला रहे थे, ए फाइव से मिलाना था स्टूडेंट्स, हम लोग को ए फाइव से करना पड़ेगा, तब देखिए हम लोग का अच्छा सही आएगा एकदम हम लोग का तब देखिए अब इसके क्या हो गया, पैरेलल आया भी इसके, यहाँ पे ऐसे कटते कटते गया था, देखिए ऐसे ऐसे था ना। अब देखिए हम लोग के ये क्या हुआ, पूरा यहाँ पे इसके पैरेलल आ गया। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, तभी मिस्टेक क्या हो रहा था, हम लोग फोर से खींच रहे थे ना, फाइव से हम लोग ने ऐसे करके काटा था, यहाँ से ऐसे करके काटा था, और फिर यहाँ से हम लोग ने ऐसे काटा ना, तो फाइव से मिलाएंगे, फोर से नहीं करेंगे ना, तो यहाँ पे मिस्टेक हो रहा था। अब चलिए हम लोग का हो गया सही। अब हम लोग को यहाँ पे थोड़ा कुछ कुछ लिखना है, उसको हम लोग लिख लेते हैं। हम लोग ने क्या क्या किया है उसको हम लोग लिख लेंगे। और फोर्थ नंबर में हम लोग ने क्या किया है, अब देखिए हम लोग ने क्या फोर में इसको, इसको किसको ज्वाइन किया हम लोग ने, इसको ए थ्री, ए थर्टीन को यहाँ पेन से लिख देता हूँ, मिट जा रहा है। ए थर्टीन को हम लोग ने किससे मिलाया है, बी से, तो यहाँ पे लिख देंगे फोर्थ में हम लोग का क्या हो जाएगा, फोर्थ में हम लोग का ज्वाइन, क्या लिखेंगे, ज्वाइन हम लोग का क्या हो जाएगा, A thirteen to B. A thirteen से हम लोग ने किसको मिला दिया, बी को मिला दिया। अब देखते हैं हम लोग स्टेप हम लोग का अगला फाइव क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ लिख देते हैं थ्रू पॉइंट, थ्रू पॉइंट हम लोग का क्या होगा, A five draw, draw a line, draw a line A five किसके पैरेलल, किसके ए फाइव हम लोग का पैरेलल किसके, हम लोग का देखिए ये वाला पैरेलल किसके है, इसका नाम अगर हम लोग डी दे देते तो अच्छा रहता है, इसका नाम भी कुछ देते, सी यहाँ दिए, सी नीचे में दिए हम लोग ने, सी यहाँ पे नाम दिया है हम लोग ने, सी नाम दिया है, यहाँ पे डी नाम दे देते हैं, तो हम लोग का जो ए फाइव डी होगा, ए फाइव, ए फाइव और डी हो किसके पैरेलल होगा, ए थर्टीन बी के। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ए फाइव, यहाँ पे अच्छा से लिख देता हूँ, ए फाइव डी पैरेलल होगा किसके, हम लोग का ए थर्टीन बी के पैरेलल होगा। अब हम लोग आगे देखेंगे, अब यहाँ पे हम लोग, तब हम लोग का क्या होगा, बाय, यहाँ पे लिखेंगे by making an equal, an equal angle, angle of angle A, A thirteen B. आप देखिए हम लोग का यहाँ पे स्टूडेंट, हम लोग ने इसको तो लिख, इसको जो हम लोग ने जो जो किया उसको हम लोग ने यहाँ पे क्या किया लिख दिया। आप अपने लैंग्वेज में लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं है। जो हम लोग यहाँ पे करेंगे से वही उसी को यहाँ पे हम लोग को लिखना था, हम लोग ने लिख दिया। अब हम लोग को जस्टिफिकेशन करना है, ठीक है, जस्टिफिकेशन करना है तो कैसे करेंगे, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं जस्टिफिकेशन ना, तो हम लोग को कैसे करना है चलिए देखते हैं। हम लोग, हम लोग ने चैप्टर सिक्स में B, B P, B P T हम लोग ने थ्योरम पढ़ा था ना, बी, हाँ, तो उसी थ्योरम का हम लोग यूज करेंगे बी पी टी का ना। तो चलिए कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ट्रायंगल ले लेंगे, triangle, triangle A, A, A thirteen B, कौन सा ले लेगा, ए, ए थर्टीन और ए बी ना, ये वाला पूरा ट्रायंगल ले रहे, ए, ए थर्टीन और बी। तो हम लोग इसको लिख लेंगे यहाँ पे, यहाँ पे लिख लेंगे ए ए थर्टीन और हम लोग का बी। अब फिर हम लोग करेंगे in triangle, in triangle, in triangle A A thirteen B and कौन सा लेंगे हम लोग, ये वाला हम लोग का कौन सा, ए ए फाइव और डी, ए ए फाइव और D, triangle A A five D. अब देखिए हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग ने आ, हम लोग पढ़ा था जब हम लोग कोई भी ट्रायंगल होता है उसमें नाम देते ए बी सी, ए एक लाइन दे, नाम दे देते पी क्यू ना। तो देखिए जब भी कोई किसी ट्रायंगल में हम लोग एक लाइन एक लाइन ड्रॉ करते किसी साइड के, किसी भी ट्रायंगल, मतलब एक ट्रायंगल है हम लोग का और इसमें हम लोग का ये साइड है और इस साइड के पैरेलल हम लोग ने एक लाइन क्या किया इस ट्रायंगल में ड्रॉ कर दिया पी क्यू, और ये क्या करें दोनों ए इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना, तो क्या होगा ये ये इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगा, ठीक है। क्या करेगा, इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगा किसको किसको, A P upon P B equal होगा किसके, A A Q upon Q C के इक्वल होगा। इक्वल रेशियो में क्या करेगा, इन साइड को डिवाइड करेगा, जब एक ही लाइन होगा किसके पैरेलल होगा बी सी के। तो हम लोग का बी पी टी थ्योरम यही कहता है। अब चलिए हम लोग इसमें क्या करेंगे, चलिए इसको मैं बता देता हूँ। तो क्या होगा, ए पी क्या होगा, पी बी इक्वल क्या होगा, ए क्यू क्यू सी इक्वल होगा आपस में। तो हम लोग का भी ये इसी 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 थ्योरम से हम लोग इसको प्रूव करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, आ, हम लोग का इसमें क्या हो जाएगा, देखिए ए ए ए फाइव अपॉन में A third A five A thirteen. तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग क्या लिखेंगे, ए ए फाइव अपॉन में क्या हो जाएगा हम लोग का, A five A thirteen equal होगा किसके, हम लोग का देखिए ये वाला हो गया। अब इसके लेंगे, इसको लेंगे हम लोग ए डी डी बी, क्या करेंगे, किसको लेंगे, ए डी और D B, A A D और डी बी को लेंगे। आप देखिए हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, यहाँ पे लिख देंगे बाय, यहाँ पे लिख देंगे by B P T theorem से आया ना, इक्वेशन नंबर वन नाम दे देते हैं। अब बाय Construction, बाय Construction हम लोग ने Construction किया था, ठीक है। Construction हम लोग ने क्या किया था, हम लोग का जो ए ए फाइव है और ए फाइव ए थर्टीन है वो कितना है हम लोग का, फाइव और एट है, इक्वेशन नंबर टू दे देते हैं। अब फ्रॉम इक्वेशन वन और टू में देखिए, फ्रॉम इक्वेशन वन से और टू से देखिए हम लोग का यहाँ पे देखिए ये दोनों आपस में इक्वल है, तो ये दोनों भी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। हम लोग का एल एच एस साइड क्या इक्वल है, तो आर एच एस साइड भी आपस में इक्वल होगा। तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग A D, A D equal to, A D equal to हम लोग का डी बी कितना आ जाएगा, फाइव फाइव अपॉन में एट आ जाएगा। और देखिए हम लोग का यहाँ पे इसका जो मेजर मेजर करेंगे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, मेजर करेंगे तो ए डी, ए डी हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं, एक हम लोग का ये आ गया। अब देखिए ए डी यहाँ पे कितना होगा ना, ए डी का वैल्यू यहाँ से हम लोग जब मेजर करेंगे, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, मेजर करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा, हम लोग का यहाँ से मेजर करेंगे तो हम लोग का आ रहा है, हम लोग का लगभग वही 2.9 आ जा रहा है। कितना आ जा रहा है, टू पॉइंट कितना आ जाएगा, 2.9 आ जाएगा सेंटीमीटर। और हम लोग का जो डीबी है, डीबी को भी आप ऐसी मेजरमेंट करिएगा, डीबी को भी आप यहाँ से जब मेजरमेंट करिएगा तो आपका कितना आ जाएगा, 4.7 आ जाएगा, 4.7 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, आप अच्छा से करिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.